आज बनाएंगे गर्मा गर्म रोटी और बटर paneer masala. आपने बटर paneer masala एक बार इस तरीके से बना के देखिए, श्योर ऐसा बटर paneer masala आपने कभी नहीं बनाया होगा। इतना टेस्टी कि होटल और रेस्टोरेंट का स्वाद भी ना इसके आगे फेल है। इसको बनाने का तरीका थोड़ा अलग है, वीडियो को पूरा देखिएगा। बीच-बीच में बहुत सारे छोटे-छोटे टिप्स और ट्रिक आपके साथ शेयर करूंगी कि आपकी ग्रेवी जो है ना इस टेक्सचर की बनेगी। आपने खाई होगी होटल और रेस्टोरेंट में, वहाँ की ग्रेवी जो है बिल्कुल अलग स्वाद होता है। बहुत कोशिश कर लें हम घर में वो स्वाद नहीं आ पाता है, बट आज मैं जो तरीके से बटर paneer masala घर में बनाऊंगी ना, इसके बाद आप ये क्या कोई भी सब्जी बनाना बहुत आसानी से सीख जाएंगे। तो एक बार recipe को पूरा फॉलो करिएगा, टेक्सचर आप देख ही सकते हो, स्वाद लाजवाब है, बहुत टेस्टी बटर paneer masala बनके तैयार होगा। तो आइए देखते हैं इसे।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी recipe को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की recipe कैसे बनाते हैं।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में थोड़ा सा मैंने आधा स्पून करीब डाला है ऑयल और फिर उसमें मैंने डाला है एक से दो स्पून के करीब बटर, ताकि बटर जो है हमारा जले ना, इसलिए मैंने उसमें पहले ऑयल लगा लिया था। अब मैंने paneer के क्यूब्स जो हैं, जितना भी paneer 100 ग्राम 200 ग्राम आप लेना चाहते हैं, तो ये 200 ग्राम करीब paneer है, तो मैंने इस क्यूब्स को इसमें हल्का सा सौते करके गुलाबी फ्राई कर लूँगी। और ये हल्का दो से पाँच मिनट फ्राई करने के बाद मैंने इसमें डाला एक स्पून जीरा, थोड़ा सा कसूरी मेथी और थोड़ा सा हल्दी पाउडर इस स्प्रिंकल किया है मैंने वन फोर्थ स्पून के करीब मैंने सारा कुछ स्प्रिंकल किया है। इसके ऊपर मैं डालूंगी थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और देख सकते हैं आप मैंने कितना ज़रा सा गरम मसाला पाउडर इसके ऊपर स्प्रिंकल किया है। साथ में हमने नमक डाला है ताकि इसमें थोड़ा सा सॉल्टी सा फ्लेवर आ जाए। अच्छे से paneer को सौते कर लेंगे। देखिए कलर जो है हल्का सा paneer का चेंज होने लगा था, तो गैस की फ्लेम को बंद कर दिया। paneer को साइड में रख के अब मैंने दूसरे कढ़ाई में लिया है थोड़ा सा ऑयल दो स्पून और इसमें मैंने डाला है करीब 50 से 60 ग्राम बटर। साथ में एक स्पून भर के हम डालेंगे जीरा। और यहाँ पे हमें प्याज पीसने की ज़रूरत नहीं है, आज हम प्याज को हल्का बारीक चॉप करके, अच्छा चॉप करके हमने दो से तीन ऑनियन को इसमें डाला है और प्याज को अच्छा गुलाबी हो जाने तक हम भून लेंगे। प्याज का कलर देखिए कितना प्यारा ब्राउन आ गया है। तब मैंने इसमें डाला है दो से तीन स्पून भर के आप डालिए इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो ये मैं readymade ginger garlic paste use कर रही हूँ, आप चाहें तो घर का भी बना के डाल सकते हैं और बिल्कुल इसी तरीके से आप बनाइएगा। साथ में मैंने इसमें डाला एक स्पून हल्दी पाउडर और एक स्पून लाल मिर्च पाउडर। ये देगी लाल मिर्च है, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा हमारे paneer का।
साथ में इसको अच्छे से मिक्स करके सौते कर लेंगे और ये है हमारे हमारे टमाटर की प्यूरी। तो ये कैसे बनाना है ये वीडियो के एंड में आपको पता चल जाएगा। वीडियो के एंड में मैंने एक छोटा सा क्लिप डाल रखा है टमाटर प्यूरी। आप देख सकते हो कितना प्यारा कलर है प्योरी का कि ये जो है ना असली सब्जी बनाने के ये छोटे छोटे टिप्स होते हैं। अगर आपकी ये सब चीज़ें परफेक्ट होती हैं तो आपकी सब्जी बहुत बढ़िया बन के आती है। तो लगभग चार से पाँच मिनट हमने टमाटर को भी ढक कर पका लिया है और देखिए ऑयल जो है साइड साइड से रिलीज़ होने लगा है। टमाटर जो है हमारे अच्छे से पकने लगे हैं, प्योरी जो है हमारी। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे एक स्पून भर के कसूरी मेथी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये ज़रूर डालिएगा। साथ में हमने डाला है थोड़ा सा धनिया, जितना आपके पास धनिया हो, और साथ में एक हरी मिर्च को मैंने इस तरीके से चॉप कर लिया है और उस तरीके से मैंने हरी मिर्च को भी इसमें ऐड कर लिया है। इसे हम अच्छे से भूनेंगे और बहुत आधा स्पून से भी कम मैं इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला। तो आप देखिए मैं मसाले कितने कम यूज़ कर रही हूँ। साथ में हमने इसमें डाली है घर की मलाई, तो दो से तीन चम्मच भर के आपको घर की मलाई, और मलाई अगर नहीं है तो आप रेडीमेड बाहर की मलाई डाल सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो तब आप इसमें आधी से एक कटोरी दूध डाल सकते हैं। तीनों ऑप्शन मैंने आपको बता दिए। तो देखिए इसको मिलाने के बाद आप देख सकते हो ग्रेवी जो है ना, जैसे जैसे मैं ग्रेवी पकाती जा रही हूँ आप इसका टेक्सचर देख के ही समझ रहे होगे कि ये सब्जी जो है ना खुद में ही एक अलग टाइप की सब्जी है और बहुत बहुत टेस्टी बटर paneer masala बन के आएगा। इसको ढक कर हमें पकाना है दो से तीन मिनट के लिए और बीच बीच में चलाते रहिएगा। और देखिए साइड से कितना अच्छा बटर रिलीज़ होने लगा है। सब्जी की ग्रेवी अगर आप बहुत पेशेंसली पकाएंगे और बहुत प्यार से बनाएंगे ना तो आपकी सब्जी में वही स्वाद आएगा। तो ये देखिए मैंने इसको पकाने के बाद ये हमारा सीक्रेट पाउडर, ये भी क्या है सीक्रेट पाउडर मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी, क्योंकि मैं सब कुछ अगर अभी बता दूंगी तो आप वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे और मेरी मेहनत बेकार चली जाएगी। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, एक कमेंट करिएगा। और ये पाउडर डालने के बाद हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे एक टिप है, आप इसमें गर्म पानी डालेंगे एकदम उबलता हुआ। तो देखिए मैं इसको दो से तीन चम्मच गर्म पानी इसमें डाल रही हूँ और हमें ये ग्रेवी जो है बहुत पतली नहीं करेंगे, हमें इसको गाढ़ी रखना है, क्योंकि आपने खाई होगी बाहर जो ग्रेवी होती है बहुत थिक होती है। इसको ढक कर हमें पकाना है दो से तीन मिनट के लिए और बीच-बीच में आपको चलाते रहना है, अदरवाइज सब्जी नीचे से लग जाएगी। क्योंकि हमने जो ये सीक्रेट मसाला डाला है इससे ग्रेवी में बहुत अच्छा एक सिल्की सा और बहुत थिक सा टेक्सचर आ जाएगा आपकी ग्रेवी। आप देख सकते हो जैसे जैसे ये पकता जाएगा मसाला फूलता जाएगा।
उस गर्म पानी से आप डालेंगे तो मसाला फूलना लगेगा और ये देखिए ग्रेवी जो है ना बिल्कुल बाहर की तरह तैयार होने लगी है। अब इसमें हमने फिर से थोड़ा सा अगर आपको थिक लगती है तो गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। देखिए सब्जी ने कितना अच्छा ऑयल रिलीज़ कर दिया। यहाँ पर मैं फिर से इसमें एक स्पून करीब बटर डाल रही हूँ, क्योंकि हम लोग आज बटर paneer masala बना रहे हैं तो बटर का फ्लेवर तो इसमें होना बहुत ज़रूरी है। और पूरा सब्जी हम जो है बटर ही बटर में बनाएंगे, बहुत टेस्टी बन के तैयार होगी। ये देखिए सब्जी कितने अच्छे से पूरी कढ़ाई को छोड़ चुकी है, आप देख सकते हो। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे कुछ चीज़ें या paneer, हमने जो paneer फ्राई करके रखा है। तो मसाले देखिए मैंने बिल्कुल इसमें बहुत कम मसाले यूज़ किए हैं, हल्दी, लाल मिर्च और हल्का सा गरम मसाला। बस सिंपल कुछ मसालों में ही आप इतनी बाहर की तरह सब्जी बना के तैयार कर सकते हो। तो देखो paneer को डालने के बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और देख सकते हैं paneer भी बढ़िया तरीके से हमने मिक्स कर लिया है चलाते हुए। और जो हमारे पैन में मसाला था तो मैंने उसमें थोड़ा गर्म पानी डालकर थोड़ा पानी इसमें और ऐड कर लिया है। तो एक से दो चम्मच करीब स्पून आपने इसमें पानी और ऐड कर लेना है। और इसे हमें अब इस स्टेज पे मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। तो नमक देखिए मैं एंड में ही डाल रही हूँ। अब नमक डालने के बाद आपने इसे फिर से अच्छे से मिक्स करके और ढक के पकाना है थोड़ा सा तीन से चार मिनट के लिए। बीच बीच में आप इसे चेक करते रहिएगा, अदरवाइज़ ग्रेवी नीचे से जल जाएगी। और तीन से चार मिनट हो गए हैं और देखिए सब्जी जो है हमारी बढ़िया तरीके से बॉईल आ चुका है सब्जी में। गैस की फ्लेम को आपको मीडियम ही रखना है, बहुत हाई फ्लेम पर सब्जी नहीं बनानी है। और ये देखिए बढ़िया तरीके का टेक्सचर ग्रेवी में आ चुका है। अब यहाँ पर हमारा नेक्स्ट सीक्रेट है टमाटो केचप। तो जब भी आप ये वाली ग्रेवी बनाएं तो इसमें दो से तीन चम्मच भरकर टमाटो केचप मैंने डाला है इसमें। तो टमाटो केचप आप डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ये डालने के बाद ना आपकी ग्रेवी का टेक्सचर और बढ़िया हो जाएगा और स्वाद तो एकदम लाजवाब आएगा। ऐसा butter paneer masala I am sure आपने कभी नहीं खाया होगा, कभी बनाया ही नहीं होगा। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिए, हर कोई यही सोचेगा कि आपने ये बाहर से ऑर्डर किया है, घर में नहीं बनाया है। एक बार एक बार मेरे कहने पर recipe को पूरा फॉलो करिएगा। और ये देखिए हमारी बटर paneer masala बनके एकदम रेडी है, दिख रही है ना एकदम बाजार की तरह। तो गेस्ट को जब बना के सर्व करेंगे तो कोई यकीन नहीं मानेगा कि आप इतनी टेस्टी सब्जी घर में बना सकते हैं। तो इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये लीजिए बढ़िया गर्मा गर्म बटर paneer मसाला बनके तैयार है। लंच में बनाइए, डिनर में बनाइए, इसे आप रोटी, पूड़ी, नान, पराठे किसी के साथ भी इंजॉय करिए, बहुत टेस्टी लगते हैं। इसमें थोड़ा सा ऊपर से हम paneer घिस के डाल देंगे और साथ में थोड़ा सा गार्निशिंग कर देंगे धनिया की पत्ती से।
और ये देखिए हमारी कितनी टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार है। तो मैंने paneer की बहुत सारी recipe अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड की हैं, तो आज एक और paneer की recipe उसमें ऐड हो गई है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वीडियो के एंड में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा। अब देखते हैं टमाटर प्यूरी कैसे बनाते हैं। तो देखिए चार टमाटर को मैंने बॉईल कर लिया था हल्का सा, दो से तीन मिनट, और इसमें हमने सिंपली डाला है एक स्पून देगी लाल मिर्च और इसे ग्राइंड कर लिया है। कितनी बढ़िया कलर की टमाटर प्योरी बनके तैयार है। और जो सीक्रेट मसाला है उसमें हमने लिया है दो से तीन चम्मच मगज के बीज, साथ में तीन चम्मच काजू, तीन चम्मच मैंने ली है तिल सफ़ेद वाली, और लिया है दालचीनी का टुकड़ा और तीन से चार बड़ी छोटी वाली हरी इलायची। बस इतना ही हमें डालना है। अगर आपके पास यहाँ पर पॉप, पॉपी सीड्स या जो होते हैं, आप उसे खसखस दाना बोलते हैं, अगर वो हो तो वो भी ऐड कर सकते हैं। और इसे हमने अच्छे से बारीक पेस्ट पाउडर बना के पीस लिया है। ये पेस्ट आप सब्जी में डालिए, इतनी बढ़िया सब्जी बन के तैयार होगी, आपके सामने है गर्मा गर्म रोटी के साथ बटर Paneer masala. तो है ना एकदम बाहर की तरह, ज़रूर ट्राई करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।